तो हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है Job detector में। आज हम लोग फिर से एक बार बात करने वाले इंडियन navy tradesman के बारे में, इसके रिजल्ट और फाइनल कट ऑफ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे इसमें कि इसका कट ऑफ में गिरावट आ सकती है और ये गिरावट की गिरावट का क्या वजह है दोस्तों, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप लोग से रिक्वेस्टेड होगी कि वीडियो को पूरा देखेंगे, क्योंकि आप लोग वीडियो को आधा अधूरा देखते हो और आप समझ नहीं पाते हो, फिर कमेंट करते हो कि आपने क्या बताया समझ में नहीं आया। तो वीडियो को पूरा देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि इंडियन नेवी को लेकर इसी तरह के अपडेट आपको मिलते रहेंगे ट्रेड्समैन को। दोस्तों इसमें एक आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा कि इंडियन नेवी का कोई भी एग्जाम हो, यहाँ तक कि अप्रेंटिसशिप भी हो ना, वो एक पूरा शेड्यूल के साथ करते हैं कि या इतने ये, ये अब से अब एग्जाम लेंगे, इतना को रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे और यहाँ तक ये ज्वाइनिंग भी दे देते हैं। इसका लाइव प्रूफ भी अभी दिखाऊंगा, जो हाल ही में अप्रेंटिसशिप निकाला गया उसके पीछे का मकसद क्या है, क्यों निकाला गया, इससे आपको ट्रेड्समैन की भर्ती में क्या फ़र्क पड़ने वाला है, ये भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों देखिए, इंडियन navy tradesman result के अपडेट के बारे में बात करते हैं। उससे पहले जान लेते हैं दोस्तों कि बहुत के मन में ये डाउट है कि आखिर इंडियन नेवी का ट्रेड्समैन का वर्क क्या होता है, क्या यह ग्रुप डी का वैकेंसी है या ग्रुप सी का वैकेंसी है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आईटीआई लेवल पर जितनी भी वैकेंसी निकलती है वो आपकी होती है ग्रुप सी की पोस्ट, ना कि ग्रुप डी की पोस्ट। तो ग्रुप डी की पोस्ट आपकी होती है जो टेंथ लेवल पर वैकेंसी निकलती है, जिस तरह आपको रेलवे में निकलती है। एक बात आपको यहाँ पर समझना होगा कि फोर्स में जितने भी फोर्स में दोस्तों नेवी हो गया, एयरफोर्स हो गया, इसमें आपको ग्रुप डी की वैकेंसी नहीं होती है। टेक्नीशियन की सबसे लोएस्ट पोस्ट की बात की जाए वो आपके ग्रुप सी की पोस्ट है, जो कि यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है इंडियन navy tradesman में। इसका दोस्तों आपका मात्र पंद्रह दिन के अंदर फॉर्म निकला था, आपका एडमिट कार्ड आ गया था पंद्रह दिन के अंदर और आपका एग्जाम ले लिया गया था। बट उसके बाद क्या हुआ, एग्जाम को रोक दिया गया, मुंबई और कानपुर का एग्जाम की तरफ को, खासकर मुंबई के एग्जाम को रोक दिया गया और वो एग्जाम हुआ आपका अप्रैल में। जो फर्स्ट एग्जाम हुआ था उसके बाद भी एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के वजह से। उसके बाद फिर पाँच दिन के बाद एग्जाम हुआ। यानी दोस्तों मुंबई का एग्जाम में काफ़ी लोचा किया इसका रिजल्ट को लेकर। दोस्तों इसका रिजल्ट आने का प्रोसेस क्या, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप यदि 2019 का आप देखोगे इसका सिनेरियो तो आपको तीन महीने ये आपको एग्जाम लेने के बाद आपको रिजल्ट डिक्लेयर करने में लेते हैं। बट उसी हिसाब से इस इस बार का देखें तो दोस्तों तीन महीने के अंदर ये रिजल्ट नहीं देगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ। ये इसका रिजल्ट जो भी आपको बता रहा है ना कि नवंबर को रिजल्ट देने वाला, ये नवंबर को रिजल्ट नहीं आएगा, आपका रिजल्ट आएगा दिसंबर के आसपास। दिसंबर में आपका रिजल्ट आएगा। इसके वजह बड़ी वजह दोस्तों आपको ट्रेड्समैन की यहाँ पे वैकेंसी की जरूरत काफ़ी फास्ट थी इंडियन नेवी को, बट उन्होंने जब इनका रिजल्ट नहीं हो पाया, इनका एग्जाम नहीं पाया, तो इन्होंने डिपार्टमेंटल अपने वैकेंसी को पूरा कर लिया। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक बार फिर से आपको पता ही होगा कि अप्रेंटिसशिप की भर्ती निकाल दी है। और मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाना चाहता हूँ कि अप्रेंटिस में क्या कुछ इन्होंने किया है, वो चीज़ मैं आपको दिखाना यहाँ पे चाहता हूँ, तो वीडियो पर बने रहिए।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे इन्होंने अप्रेंटिस की भर्ती कितने में निकाली है, 275 पोस्ट में। दोस्तों यदि इनको अभी काम निकालना है, इसीलिए दोस्तों इन्होंने अप्रेंटिसशिप वैकेंसी निकाली हुई है, यानी ट्रेड्समैन के ऊपर इन्होंने ध्यान ही नहीं दिया था। यदि ट्रेड्समैन के ऊपर ये ध्यान देते तो ये अप्रेंटिस की वैकेंसी इंडियन नेवी की तरफ से नहीं आती। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इन्होंने पूरा सेट देखिए इंडियन नेवी का यही है कि ये सब कुछ सेट करके देते। देखिए इकतीस तारीख को ये अप्रेंटिस का इंटरव्यू होगा, सात से पंद्रह तारीख को इस अप्रेंटिस का आपका मेडिकल होने वाला और एक अप्रैल को इसका ज्वाइनिंग करवा देगा। क्योंकि दोस्तों इनको अप्रेंटिसशिप से अपना काम निकालवाना है। जो भी आपको ट्रेड्समैन काम करते हैं वो आपको यहाँ पे अप्रेंटिस से काम निकलवाएंगे। अप्रेंटिस का ज्वाइन आपका एक अप्रैल 2022 को हो जाएगा। तो दोस्तों ये सारा फोकस अभी लगा देंगे अप्रेंटिसशिप पर, ना कि ये ट्रेड्समैन के रिजल्ट पे ये लगाने वाला है। तो ये तो रहा दोस्तों एक बड़ी वजह जिसकी वजह से आपके रिजल्ट पे यहाँ पे देरी हो सकती है। ये पूरा कंफर्म है दोस्तों कि ये ट्रेड्समैन की भर्ती के बदौलत ये अप्रेंटिसशिप निकाला गया। नहीं तो दोस्तों यदि अभी ट्रेड्समैन की भर्ती को ये जरूरी समझते तो अभी इनका रिजल्ट डिक्लेयर करके ज्वाइनिंग करवाते और ये जो भी काम पड़ा हुआ है दोस्तों वो ट्रेड्समैन करते, ना कि ये अप्रेंटिस के बच्चे। ये तो हो गया दोस्तों एक सबसे बड़ी वजह एग्जाम में देरी की। आइए अब बात करते हैं इसका फाइनली कट ऑफ कितना जाएगा। दोस्तों देखिए इसका कट ऑफ की बात करें इंडियन नेवी का तो कैटेगरी वाइज बात करें तो और एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स होगा। जनरल की बात करें साथियों तो यहाँ पे 79 से 73 इसका कट ऑफ जाने वाला है। ओबीसी की बात करें तो 62 से 67, एसटी की बात करें 50 से छप्पन और एससी की बात करें अट्ठावन से इकसठ। दोस्तों ये कट ऑफ और भी हाई जा सकती थी यदि और बात की जाए तो दोस्तों ये रिजल्ट पहले आती तो। यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि इसमें आपको वेटिंग लिस्ट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, क्योंकि दोस्तों जो लड़का यहाँ पे आरआरबी एनटीपीसी जिनका निकल जाएगा वो आपको ये जॉब छोड़ देंगे, क्योंकि बहुत सारे आईटीआई वाले यहाँ पे ट्वेल्व कर लेते हैं और जिनका भी रेलवे में ग्रुप डी हो जाएगा वो भी बहुत कोई ये जॉब को यहाँ पे छोड़ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों रेलवे बहुत कोई प्रेफर करते हैं जाना ये एज कंपेयर तो इंडियन नेवी। इसीलिए दोस्तों यदि आपका वेटिंग लिस्ट आएगा तो आप आ, अपना जॉब फिक्स मानिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग एनटीपीसी के चलते इंडियन नेवी का ये जॉब छोड़ देंगे, जिस वजह से आपका यदि कम मार्क्स भी इतना भी मार्क्स बनता है दोस्तों तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट आप मान लीजिए। इसे ज़्यादा से ज़्यादा प्लस पाँच मार्क्स हो सकता, उससे ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाने वाला है। देख लीजिए यही आपका कट ऑफ होगा दोस्तों, क्योंकि बात की जाए तो मुंबई का मैथ्स के क्वेश्चन थोड़ा टफ पूछे गए थे एज ए कंपेयर टू जिनका मात्र पंद्रह दिन का टाइम दिया था उनके रिजल्ट के उनके उनके एग्जाम के कंपैरिजन करें तो। यही था दोस्तों कुछ अपडेट इंडियन नेवी के, जो कि आपको बताना था दोस्तों कि इंडियन navy tradesman के रिजल्ट पर अभी ज़्यादा फोकस नहीं हो रहा है, सारा फोकस दोस्तों अप्रेंटिसशिप पे लगा दिया क्योंकि उनको काम निकालवाना है। क्योंकि दोस्तों ये वैकेंसी अब बहुत ही लेट चल रही है दोस्तों, ये आपको दिसंबर में रिजल्ट देखने को मिलेगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा यदि इसी तरह का वीडियो आप देखना पसंद करते हो। तो मिलते हैं एक न्यू अपडेट के साथ, तो जय हिंद।